गर्मियों का मौसम है और आम का सीज़न है, तो आम के सीज़न में ये बनाना तो बनता है। अगर आपके घर में कोई सब्जी ना हो तो इसका इस्तेमाल करके आप रोटी पूड़ी पराठा खा सकते हैं। तो चलिए फटाफट से इस अनोखी रेसिपी को बना लेते हैं। आम की इस खट्टी मीठी रेसिपी को बनाने के लिए मैंने एक बड़े साइज़ का आम लिया है और ये पूरा आधा किलो वेट वाला आम है। आपके पास छोटे-छोटे आम हो तो आप वो ले सकते हैं और इसको धो के अच्छे से छील लेना है। आम को अच्छे से छीलने के बाद अब हमें चाकू की मदद से इसके छोटे-छोटे से टुकड़े कर लेने हैं। साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग रखिए, आपको बड़ा आम काटना है तो बड़ा काटिए। मैं यहाँ पर थोड़े से छोटे और थोड़े से मोटे टुकड़े आम के काट रही हूँ। सारा आम यहाँ पर कट गया है। अब एक कढ़ाई में मैंने दो चम्मच सरसों के तेल को गरम कर लिया है। तेल आप जो भी खाते हो वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है तो एक चम्मच भर के इसमें मैंने मेथी दाना डाल दिया है, थोड़ा सा मैंने जीरा डाला है और डाल दी है थोड़ी सी मोटी वाली सौंफ जो कि अचार के लिए इस्तेमाल की जाती है। तीनों चीज़ों को पहले अच्छे से भून लेना है। तो आप यहाँ पर मेथी दाना ज़रूर डालें। मेथी दाना से लौंजी का जो टेस्ट है बहुत बहुत ज़्यादा औसम होता है, तो इसलिए इसको स्किप ना करें, ज़रूर डालें। भुनने के बाद अब मैं इसमें डाल देती हूँ कटा हुआ आम। नमक डाल दूंगी मैं टेस्ट के हिसाब से, बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालूंगी। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाते हुए पहले हमें मिक्स कर लेना है। सबको अच्छे से मिलाने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ लगभग आधा कप के करीब पानी और साथ ही साथ इसमें डालूंगी मैं थोड़ी सी हल्दी और फिर से अच्छे से मिला देंगे। और मिलाने के बाद कवर करके पाँच मिनट तक आम को हमें सॉफ्ट होने तक पकाना है। तो ये कर दिया है मैंने कढ़ाई को कवर और पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। यहाँ पर पाँच मिनट हो गए हैं, आम को हम चेक कर लेते हैं। आम हमारा अच्छे से पक चुका है। तो मैं इसमें डाल रही हूँ ढाई सौ ग्राम चीनी। आधा किलो आम के लिए मैंने ढाई सौ ग्राम चीनी इस्तेमाल की है। चीनी डालकर अच्छे से मिला लिया है और फिर से इसको कवर कर देंगे तब तक जब तक ये जो चीनी है अच्छे से मिल ना जाए और घुल ना जाए। यहाँ पर हाई फ्लेम पे पकते पकते और पाँच मिनट हो गए हैं। चीनी अच्छे से घुल गई है, प्रॉपर चाशनी बन गई है। ये देखिए, तो इसमें थोड़े से मसाले और डाल देती हूँ, जैसे कि थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च और डालूंगी मैं इसमें काला नमक, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा भी डाल देती हूँ। इन सारी चीज़ों से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको पाँच मिनट तक पकाएंगे। बहुत ज़्यादा इसको गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ठंडी होने के बाद तो ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो पाँच मिनट और पका लेते हैं।
पाँच मिनट बाद टेक्सचर देखिए कैसा एकदम परफेक्ट आ गया है। आम भी प्रॉपर तरीके से गला हुआ है और हमारी लौंजी बनके तैयार हो गई है। अब मैं इसको रख देती हूँ रूम टेम्परेचर पे पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए। दोस्तों, हो गई है हमारी लौंजी पूरी तरीके से ठंडी। ठंडी करने के बाद इसको कीजिए आप एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर और इसको रखिए फ्रिज में, बाहर ना रखें नहीं तो ये ख़राब हो जाएगी क्योंकि इसमें हमने पानी डाला है। और अगर किसी चीज़ में पानी पड़ जाता है तो वो चीज़ ज़्यादा लंबी नहीं टिकती है। और अगर आप इसकी सेल्फ लाइफ ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं तो इसको आप फ्रिज में रखिए, एक महीने तक चलती है। रोटी पूड़ी पराठे के साथ कीजिए इसको आप इंजॉय। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।